Welcome to Math Axis, ICSE class 10 chapter 5 exercise 5.5 question number 18। Question number 18 में दिया गया है कि if the perimeter of a rectangular plot is 68 meter and length of its diagonal is 26 meter, find its area। यानी कि हमें एक रेक्टेंगुलर प्लॉट दिया गया है जिसका पेरीमीटर 68 है और उसका डायगोनल का लेंथ 26 है, तो हमें उसका एरिया फाइंड करना है। सबसे पहले हम क्या लेंगे, लेट करेंगे, let the length be x, let the length be x, ठीक है। एंड ब्रेथ मान लेते हैं, ब्रेथ बी वाई। <coughs> देखिए इसमें मैं दो टर्म लेट कर रहा हूँ, एक्स एंड वाई। इन दोनों को लेट करके हम बहुत ही आसानी से इक्वेशन को फॉर्म कर लेंगे। और गिवन है पेरीमीटर इक्वल टू कितना दिया है, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल दिया गया है 68 metre. Perimeter of rectangle given है 68। तो पेरीमीटर का, जैसा कि आप सभी को पता होगा कि पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का फार्मूला होता है 2 टाइम्स एल प्लस बी, जो कि दिया गया है 68, यानी कि एल प्लस बी हो जाएगा 68/2, यानी कि एल प्लस बी आ जाएगा आपका 34। लेंथ को हमने क्या लेट किया था, एक्स, यानी कि एक्स प्लस वाई आ जाएगा 34, यानी कि वाई हो जाएगा आपका 34 माइनस एक्स। यानी कि अगर लेंथ एक्स होगा तो ब्रेथ क्या हो जाएगा 34 माइनस एक्स। यानी जब हम लेंथ को एक्स लेट करेंगे तो ब्रेथ क्या हो जाएगा 34 माइनस एक्स। देखिए ब्रेथ को मैंने लेंथ के फॉर्म में, यानी कि ब्रेथ को मैंने लेंथ के टर्म में एक्सप्रेस कर लिया है, ठीक है। अब क्योंकि जैसा कि आप सभी को पता होगा जो कि रेक्टेंगल होता है ये उसका डायगोनल होता है। मान लीजिए ABCD एक रेक्टेंगल है, तो जो DB है क्या है, वो रेक्टेंगल का डायगोनल है। और एंगल ए कितने का होगा, 90 डिग्री का। एंगल ए कितने का होगा, 90 डिग्री का, क्योंकि रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी होती है कि रेक्टेंगल के सभी एंगल्स कितने के होते हैं, 90 डिग्री के। तो यानी कि ये एक राइट एंगल ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है जिसमें DB आपका क्या है, हाइपोटेनस है, जिसका लेंथ दे रखा है 26 मीटर। इसका लेंथ कितना दिया है, 26 मीटर, ठीक है। तो क्या होगा, तो by Pythagoras theorem मान लेते हैं लेंथ आपका x है और ये ब्रेथ आपका 34 माइनस एक्स है। तो बाय पाइथागोरस थ्योरम x का स्क्वायर प्लस 34 माइनस एक्स का होल स्क्वायर इक्वल टू क्या आना चाहिए, 26 का स्क्वायर। क्योंकि आप सभी को पता होगा कि पाइथागोरस थ्योरम में क्या होता है कि परपेंडिकुलर स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर इक्वल्स टू हाइपोटेनस का स्क्वायर। यानी जब इनको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा x square ये आपका हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये हो जाएगा 34 का स्क्वायर क्या होगा, तो 34 इंटू 34 16 13 12 10, यानी कि plus 1156 plus x square minus 78 x, sorry minus 68 x, minus 68 x equal to क्या हो जाएगा, तो 676। ठीक है, तो जब इनको हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आएगा आपका x square 2x square minus 68x plus 1156 minus 676 equal to 0। जब इनको माइनस करेंगे तो क्या आएगा, 2x square minus 68x 0 8 और ये 4, यानी 480 इक्वल टू क्या हो जाएगा 0, 480 इक्वल टू 0। इन सब सभी को हम 2 से डिवाइड करेंगे तो ये हो जाएगा x square minus 34x plus 240 equals to 0। ठीक है, तो यानी आपका ये quadratic इक्वेशन फॉर्म होगा जो कि है x square plus 34x plus 240 equal to 0, आपका ये quadratic इक्वेशन फॉर्म हो जाता है। अब हमें क्या करना है, तो हमें इसी quadratic इक्वेशन को सिंप्लीफाई करके फाइंड कर लेना है x की वैल्यू। क्या फाइंड कर लेना है, तो x की वैल्यू को फाइंड करना है। ठीक है, तो हमें दो ऐसे नंबर फाइंड करने हैं जिनका मल्टीप्लाई करने पे क्या आ जाए तो 240 आए और जिनको प्लस या माइनस करने पे आ जाए 34। तो जैसा कि आप सभी को पता होगा कि 24 इंटू 10 करने पे आता है 240 और 24 और 10 को अगर हम प्लस करें तो क्या आएगा 34, यानी कि ये हो जाएगा x square minus 24x minus 10x plus 240 equal to 0। यानी कि इसमें हम अगर x common ले लें और यहाँ पे -10 कॉमन ले लें तो ये हो जाएगा x, x minus 24, ये हो जाएगा -10 x minus 24 equal to 0, यानी कि x minus 10 and x minus 24 equal to 0, यानी x minus 10 equal to 0 और x minus 24 equal to 0, यानी x equal to क्या हो जाएगा 10 और <coughs> x equal to 24। यानी कि अगर लेंथ, अभी हमें लेंथ यहाँ पे x की वैल्यू, जो लेंथ की वैल्यू है क्या है, x equal to आया 10 मीटर या फिर x equal to हो सकता है 24 मीटर। यानी कि अगर लेंथ को हम 24 ले लें तो ब्रीथ क्या हो जाएगा, तो 34 माइनस 24 यानी कि 10, ब्रीथ आएगा आपका 10। अगर लेंथ को हम 10 लेंगे तो ब्रीथ क्या आ जाएगा 24। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल हमें फाइंड करना था, एरिया ऑफ रेक्टेंगल। तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल का फार्मूला क्या होता है, तो L into B, यानी कि 24 इंटू 10 आपका क्या हो जाएगा 240 मीटर स्क्वायर। तो ये आपका था क्वेश्चन नंबर 18 का सॉल्यूशन, जिसमें हमें क्या फाइंड करना था, तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल फाइंड करना था। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 19। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन नंबर 19।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 19। इसमें दिया है if the sum of two smaller sides of right angle triangle is 17 and the perimeter is 30, then find the area of the triangle. हमें एरिया ऑफ ट्रायंगल फाइंड करना है। क्या दे रखा है कि राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल इस टाइप का होता है। एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें जो दो स्मॉलर साइड्स हैं, मान लीजिए <coughs> ABC एक राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें जो दो स्मॉलर साइड्स हैं, यानी कि जो दो स्मॉलर साइड्स हैं कौन कौन सी, AB और BC, इनका सम दे रखा है 17। तो मान लेते हैं अगर हम AB को let the one of the smaller side, one of the smaller side be x, side be x। <coughs> क्या मान लेते हैं कि जो दो स्मॉलर साइड्स हैं उनमें से जो एक स्मॉलर साइड है वो क्या है, x है। Then second smaller side क्या हो जाएगा, सेकेंड स्मॉलर साइड वो क्या हो जाएगा, तो हो जाएगा 17 माइनस एक्स, क्योंकि दे रखा है कि दोनों का सम करने पे क्या आ रहा है, दे रखा है कि दोनों का सम करने पे आ रहा है आपका 17 आ रहा है, यानी कि अगर एक को मैक्स मान लेंगे तो दूसरा क्या हो जाएगा, 17 माइनस एक्स। ठीक है, तो एंड they रखा है कि पेरीमीटर कितना है, पेरीमीटर दिया है 30, यानी कि AB plus BC plus AC करने पे क्या आना चाहिए, 30। पेरीमीटर मतलब होता है sum of all the sides, यानी कि इसमें तीन साइड हैं, AB BC और AC, तीनों को प्लस करने पे आना चाहिए 30। AB हमारा x है, BC क्या है, 17 माइनस एक्स है। Then x plus 17 minus x plus AC करने पे आना चाहिए कितना, 30, यानी कि AC equal to क्या हो जाएगा, ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, 30 माइनस 17 यानी AC आपका आएगा 13 सेंटीमीटर, यानी हाइपोटेनस कितना हो गया 13 सेंटीमीटर, क्योंकि देखिए इन दोनों का सम करने पे कितना आ रहा है, 17 आ रहा है, यानी जाहिर सी बात है कि जो थर्ड साइड होगा वो क्या होगा, 30 माइनस 17 13 सेंटीमीटर, 30 माइनस 17 30 सेंटीमीटर, क्योंकि दे रखा है कि तीनों को प्लस करने पे कितना आ रहा है, 30 आ रहा है। अब ये क्योंकि राइट एंगल ट्रायंगल है तो by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem, by Pythagoras theorem AB का स्क्वायर, AB का स्क्वायर प्लस BC का स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, AC का square. By Pythagoras theorem AB का स्क्वायर प्लस BC का स्क्वायर इक्वल टू AC का स्क्वायर, यानी कि AB क्या है, x, तो x का स्क्वायर प्लस 17 माइनस एक्स का स्क्वायर इक्वल टू क्या आएगा, 13 का स्क्वायर, क्योंकि AC कितना था, 13 था। तो x square plus 289 plus x square minus 34x equal to हो जाएगा 169। देखिए इसको हम एक्सप्रेस कर रहे हैं किस फार्मूले पे, तो a minus B का होल स्क्वायर, जो क्या होता है a square plus b square minus 2ab। इसी फार्मूले पे इसको हम एक्सपेंड कर लेंगे। <coughs> तो ये हो जाएगा 2x square minus 34x plus 289 minus 169 equal to 0, यानी कि 2x square minus 34x plus 120 equal to 0। ठीक है, जब सभी को हम अगर 2 से डिवाइड करें तो क्या हो जाएगा x square minus 17x plus 60 equal to 0। ठीक है, यानी हमें दो, ये हमारा quadratic इक्वेशन फॉर्म रखा है x square minus 17x plus 60 equal to 0, यानी हमें दो ऐसे नंबर फाइंड करने हैं जिनका मल्टीप्लाई करने पे क्या है 60 आ जाए, जिनको प्लस या माइनस करने पे <coughs> 17 आए। ठीक है, तो x square minus 20x plus 3x, ठीक है, इसको हम लिख सकते हैं 12 5 जा क्या होता है 60, और 12 में अगर हम 5 को प्लस करेंगे तो क्या आएगा 17 आएगा। तो हम क्या लेंगे x square minus 12x minus 5x plus 60 equal to 0। फिर 20 इंटू 3 करने पे भी क्या आता है 60 आता है, बट अगर हम 20 में से 3 को माइनस करेंगे तभी भी 17 आ जाएगा। लेकिन जब इसको हम लेकर अगर इन पेयर को लेकर अगर हम सॉल्व करते हैं तो हमारा क्वेश्चन सॉल्व नहीं हो पाएगा, इसीलिए मैंने क्या लिया है 12 और 5। ठीक है, तो यहाँ पे हो जाएगा x minus 12, यहाँ माइनस 5 कॉमन लेंगे भी क्या हो जाएगा x minus 12 equal to 0, यानी कि x minus 5 and x minus 12 equal to 0, यानी कि x minus 5 equal to 0 और x minus 12 equal to 0, यानी x equal to क्या आ गया 5 और x equal to 12। ठीक है, हमें x की दो वैल्यू मिल गई, पहला वैल्यू मिला है 5 और दूसरा मिला है 12। यानी कि अगर AB को हम 5 माने, यानी कि अगर AB 5 होगा तो BC क्या हो जाएगा, तो 17 माइनस 5 12, और अगर AB को हम 12 लेंगे तो BC क्या आएगा 5। ठीक है, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल हमें पूछा गया था, एरिया ऑफ ट्रायंगल, तो एरिया ऑफ ट्रायंगल का फार्मूला होता है राइट एंगल ट्रायंगल का 1/2 बेस इंटू हाइट, यानी कि बेस BC और height AB, base BC और हाइट AB। तो क्या हो जाएगा 1/2 12 इंटू 5, यानी कि 1/2 इंटू 60, यानी कि क्या हो जाएगा 30 मीटर स्क्वायर। तो ये आपका हाँ <coughs> क्वेश्चन नंबर 19 का सॉल्यूशन जो क्या आया है 30 मीटर स्क्वायर। ठीक है, thank you.